गुड इवनिंग। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के सभी कैंडिडेट्स का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में इकतीस हज़ार शिक्षक भर्ती के कैंडिडेट्स का जो फर्स्ट काउंसलिंग हुई थी, वो काउंसलिंग भी कंप्लीट हो गई और उसके बाद उनकी ज्वाइनिंग भी हो गई। सेकंड काउंसलिंग का भी दो दिसंबर से शुरू ही, आज तीन दिसंबर है, चार दिसंबर को समाप्त हो जाएगी और पाँच को नियुक्ति पत्र दे दिए जाएंगे। बहुत से बच्चे लगातार कमेंट करके पूछ रहे हैं, जानकारी चाहते हैं कि क्या थर्ड काउंसलिंग होगी और अगर थर्ड काउंसलिंग होगी तो उसका सेफ गुणांक क्या होगा, कहाँ तक गुणांक वाले, कहाँ तक की कट ऑफ वाले कैंडिडेट्स को थर्ड काउंसलिंग में चांस मिल सकता है। तो पहली बात बात करते हैं थर्ड काउंसलिंग की। तो थर्ड काउंसलिंग तो होगी ही होगी, थर्ड के बाद फोर्थ भी होगी, फिफ्थ भी होगी, सिक्स्थ भी होगी। जब तक कैटेगरी वाइज सभी पोस्टें फिलअप नहीं हो जाती हैं तब तक ये काउंसलिंग कंटिन्यूड रहेगी, ये काउंसलिंग चलती रहेगी। जितने एक लाख छियालीस हज़ार कैंडिडेट सेलेक्ट किए गए थे उनमें सभी को लास्ट तक चांस मिल सकता है। तो ये बात तो दिमाग से निकाल दीजिए कि थर्ड या फोर्थ या फिफ्थ काउंसलिंग नहीं होगी, हंड्रेड परसेंट होगी। अब आइए दूसरी बात की सेफ गुणांक क्या होगा। तो सेफ गुणांक का प्रेडिक्शन इतना आसान नहीं है। इसके लिए जो है काउंसलिंग के लिए जो बच्चे आए हुए थे उनसे बातचीत की गई कई सेंटर्स पर, और चूँकि जो लिस्ट जारी की गई है उसमें कट ऑफ कहीं भी नहीं दी गई है, गुणांक कहीं भी नहीं दिया गया है, केवल रैंक दी गई है। तो बहुत सारे बच्चों से बात करने पर एक काफ़ी कुछ पिक्चर क्लियर हुई कि कितने गुणांक पर कितनी रैंक के आसपास है। एग्जैक्ट तो नहीं, रैंक में भी 150 का डिफरेंस हो सकता है, गुणांक में भी पॉइंट्स का भी डिफरेंस हो सकता है, बट इसके आधार पर जो पिक्चर निकल करके आई है उसके आधार पर सेफ गुणांक क्या होगा ये मैं आपको बताने चल रहा हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके और इसे अपने सभी साथियों को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी को जानकारी हो जाए और सभी के मन में जो संशय है वो दूर हो जाए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
ये जो आपके सामने फिगर्स मैं रख रहा हूँ, ये फिगर्स डिफरेंट सेंटर्स पर बच्चों से बातचीत करने के बाद ही जानकारी आई है निकल करके सामने। इसमें रैंक में 100-200 का फ़र्क हो सकता है, कट ऑफ में पॉइंट्स का फ़र्क हो सकता है, तो उससे बहुत ज़्यादा एक फ़र्क नहीं पड़ता है। आपको एक रफ आइडिया होगा, आप ध्यान से समझें। जिन बच्चों की कट ऑफ 79 के आसपास थी उनकी रैंक 7000 के आसपास थी। जिन बच्चों की और थोड़ा नीचे जाने पर जिन बच्चों की कट ऑफ 74 के आसपास थी उनकी रैंक 16,000 के आसपास थी, 16,200, 15,900, 15,800 इस तरह से। और थोड़ा लो रैंक पर बात की गई, जिनकी लो रैंक थी 70 के आसपास थी, तो इनकी जो रैंक थी ये करीब 33,000 के आसपास, 33,000 के आसपास। मतलब आप <clears throat> ये देखिए कि जैसे ही कट ऑफ जितनी लो होती जा रही है रैंक उसी के अकॉर्डिंग बढ़ती चली जा रही है। 68 जिन कैंडिडेट्स का था 68 के आसपास, उनकी जो रैंक थी वो 46,000 के आसपास थी। तो अब आप एक चीज़ गैप देखिए और डिफरेंस देखिए। 79 पर रैंक 7000 है, 74 पर 16,000 है, यानी कि 5 मार्क्स के डिफरेंस पर 9000, यानी एक अंक में कितने हो गए, लगभग 1800। गुणांक जो है एक अंक कम हुआ 1800 कैंडिडेट्स। 74 से 70 पर जब हम आए तो 4 अंक, लेकिन कितना फर्क, फर्क पड़ गया, लगभग 17,000 कैंडिडेट्स 4 मार्क्स के भीतर आ गए, यानी कि ये कितना हो गया, 4250 के आसपास हो गया। और जैसे ही हम और आगे बढ़ते हैं, 70 से 68 केवल 2 अंक का, गुणांक में केवल 2 अंक का फर्क आया, लेकिन यहाँ पर वे कैंडिडेट्स कितने हो गए या रैंक का फर्क कितना पड़ गया, 33 से 46, 13,000, यानी एक अंक में लगभग 6500। अब आप देख लीजिए कि जैसे जैसे कट ऑफ जो है वो लो होती जा रही है, कैंडिडेट्स की संख्या कम होती जा रही है। देखिए उन्यासी और चौहत्तर पे एक मार्क्स में 1800, 74 से 70 होने पर एक अंक में 4250, सत-, 70 से 68 होने पर एक अंक में 6500। और थोड़ा आगे बढ़ते हैं इससे और लो कट ऑफ की बात करते हैं।
तो जैसा मैंने आपको अभी बताया कि 68 68 गुणांक पर जो रैंक थी वो थी छियालीस हज़ार और इसका मतलब सत्तर से अड़सठ होने पर तेरह हज़ार कैंडिडेट्स उसके बीच में थे, यानी कि एक अंक पर पैंसठ सौ। सिक्सटी एट से सिक्सटी सेवन पर जब हम आते हैं तो यहाँ पर जो रैंक बन रही है वो लगभग तिरपन हज़ार के आसपास, तिरपन हज़ार दो सौ, तिरपन हज़ार तीन सौ, बावन हज़ार नौ सौ, इस तरह से बन रही है, यानी कि एक अंक के भीतर सेवन थाउजेंड कैंडिडेट्स। तो सीधी सी बात यह है कि जैसे जैसे कट ऑफ लो होगी, गुणांक लो होगा, कंपटीशन बढ़ेगा, कैंडिडेट्स की संख्या बढ़ेगी। हालांकि सत्तर से अड़सठ और सड़सठ में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आया। सत्तर से अड़सठ में साढ़े छः हज़ार कैंडिडेट्स एक अंक पर, अड़सठ से सड़सठ में एक अंक पर सात हज़ार, तो अब अमूमन यही रहेगा। अड़सठ सड़सठ, सड़सठ से छाछठ के आसपास में भी सात हज़ार या सवा सात हज़ार का ही लगभग रहेगा। अब बात कर लेते हैं कि सेफ गुणांक अब क्या रहने वाला है। जहां तक जो स्थिति निकल कर क्लियर हो रही है कि फर्स्ट काउंसलिंग में तीन हज़ार और सेकंड काउंसलिंग में लगभग चार हज़ार कैंडिडेट्स सीटें वैकेंट रह जाएंगी, कैंडिडेट्स काउंसलिंग के लिए अवेलेबल नहीं होंगे। वजह क्या है कि टीजीटी में, एलटी ग्रेड में, पुलिस भर्ती में या और किसी भी भर्ती में वो कैंडिडेट्स ऑलरेडी सेलेक्ट हो चुके हैं, तो वो ज्वाइन नहीं करेंगे। तो थर्ड काउंसलिंग के लिए आप कैंडिडेट्स जो है वो लगभग सात हज़ार कैंडिडेट्स जो है वो बचेंगे। अब उनका जो गुणांक है कितना लो होगा, तो ऑलमोस्ट एक से 1.2 या 1.1 इतना ही जो है फ़र्क पड़ सकता है। तो आइए बात कर लेते हैं कि इसी के आधार पर अब सेफ गुणांक क्या हो सकता है अनरिजर्व, ओबीसी और एससी का। तो अगर आपकी, आपको मेरी बात समझ में आ रही हो, बात अच्छी लग रही हो, तो लाइक करके और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी को जानकारी बात कर, जानकारी हो जाए। अब हम अगर बात करें अनरिजर्व की, तो अनरिजर्व का 67.2 के आसपास गुणांक पर सिलेक्शन हुआ है। इसका मतलब यह है कि थर्ड काउंसलिंग में जिन कैंडिडेट्स के मार्क्स 66 प्लस हैं, गुणांक, मार्क्स नहीं बल्कि गुणांक की बात कर रहा हूँ, कट ऑफ की बात कर रहा हूँ, तो जिन कैंडिडेट्स के गुणांक जो हैं वो 66 प्लस, ऐसे ही ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो ओबीसी का 66.7 गुणांक पर सिलेक्शन हुआ है लास्ट कैंडिडेट का। यूआर का मैंने आपको बताया 66 प्लस। ओबीसी की बात करें तो ओबीसी कैंडिडेट्स का जो है वो 65 प्लस गुणांक जिन कैंडिडेट्स का है, they have a better chance. और ऐसे ही एससी कैंडिडेट्स की बात करें तो एससी कैंडिडेट्स का गुणांक अगर 60 प्लस है तो वो 3rd Counselling के लिए बिल्कुल सेफ हैं, उन्हें 3rd Counselling के लिए कॉल किया जाएगा। और अगर 3rd Counselling से पूरा नहीं होता है तो फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स चलेगी, उसके लिए आगे वीडियो मैं फिर से अपलोड करूंगा। फिलहाल के लिए तो यही स्थिति बन रही है। वीडियो अच्छा लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। Okay, thank you.